आग्रा जन्पत के थाना डौगी छेतर के आग्रा फत्यवाद मार्गे स्थेद नगला कांश में उस समय चीक पुकार मच गई जब आग्रा की तरफ से आ रही तेजगती की रफ्तार से गौवन से भरी आग्रा जन्पत के थाना डौगी छेतर के आग्रा फत्यवाद मार्गे स्थेद नगला कांश में उस समय चीक पुकार मच गई जब आग्रा की तरफ से आ रही तेजगती की रफ्तार से गौवन से भरी केंटर ने एक आठ वर्श यह बालक को अपनी चपेट में ले लिया और सूचना इस्थानिय पुलिस को दे दी मौके पर पहुचे इस्थानिय पुलिस ने केंटर को अपने कबजे में ले लिया और बाइक केशव को पंचनामा भर के पोस्माटम के लिए भेज दिया बताया जा रहा है कि मृतक रमन पुत्र नरेश उम्र करीब आठ वर्श यह बालक नगला कांश्थाना डौकी निवासी अपनी मा गायतरी के साथ मामा के यहां से घर वापस आ रहा था तभी अपने गाउं की ओर सड़क की किनारे जाने के लिए अपनी मा के साथ खड़ा था और रोड क्रॉस कर रहा था रोड क्रॉस करते समय तभी अचानक आगरा की तरफ से आ रही तेज गती की रफ्तार से UPAT BB 95 केंटर ने बालक को रौन दिया जिससे बालक की घटना स्थल पर ही मौत हो गई और बालक की मौत की खबर की सूचना घर पर मिरते ही कहरा मच गया गाउं में सनाटा पसर गया मौके पर पहुंची थाना छेतर डौकी पोलिस ने केंटर को कबजे में ली लिया और पोलिस कारवाही करने में जुट गई प्रादा दरपर नियूस के लिए डौकी से गजेंदर तोमर की रिपोर्ट सब्सक्राइब करें और हां बैल आइकन दरपर नियूस चैनल के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और हां बैल आइकन दवाना ना भूलें चैनल के फेस्बूक, ट्विटर, इंस्टाग्राम केज को भी फॉलो करें